हेलो गाइस, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Tech Electron YouTube channel. आज हम तैयार करेंगे एक bass treble circuit board. तो इसको तैयार करने के लिए जो जो प्रोसेस की ज़रूरत पड़ता है वही प्रोसेस हम आज इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। तो वीडियो के स्टार्ट करने के पहले अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि आप हमारे चैनल में आए हुए सारे वीडियोज़ को देख सकें। और वीडियो को आखिरी तक देखना, अगर पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले दो two G one zero four K का कैपेसिटर लेंगे, दो two A four seven three K का कैपेसिटर लेंगे, दो two A one five three K का कैपेसिटर लेंगे, एक वन जीरो फोर का कैपेसिटर लेंगे, एक पीसीबी बोर्ड लेंगे, इसको veroboard भी बोलते हैं, दो हंड्रेड के का पोटेंशियोमीटर लेंगे, एक फोर्टी सेवन के का पोटेंशियोमीटर लेंगे। इसके बाद थ्री पीस Potentiometer nob लेंगे, इस नॉब को हम पोटेंशियोमीटर के ऊपर अटैच कर देंगे। इसके बाद दो टेन के का रजिस्टर लेंगे, एक वन के का रजिस्टर लेंगे और आखिर में कुछ वायर्स लेंगे। अब स्क्रीन पे जो डायग्राम शो हो रहा है उसका मुताबिक हम पूरे सर्किट को कंप्लीट कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं हमारा वायरिंग कंप्लीट हो गया है। यह है इसका volume का वायर, यह इसका इनपुट का वायर है, यह है बेस का वायर और यह ट्रैवल का वायर है और यह है इसका आउटपुट का वायर। तो चलिए पोटेंशियोमीटर को अब इसके साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा सर्किट बोर्ड बनकर तैयार हो गया है। तो इसको टेस्ट करने के लिए हम C D sixty two eighty three I C का जो एम्पलीफायर है उसको यूज़ करेंगे। इसका आ, ये कैसे तैयार करना है अगर आपको देखना है तो इसका लिंक आपको आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब हमारे bass treble circuit board को एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो अब इसको टेस्ट करने के लिए हम एक एट ओम्स का स्पीकर को हमारे एम्पलीफायर बोर्ड के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। यह है डी सी पावर सप्लाई, तो इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए अब इसको टेस्ट करके देखते हैं।
साउंड प्ले करते हैं। साउंड थोड़ा सा है, volume है, volume इसको मैं कर देता हूँ। साउंड है, साउंड है, बेस का है, ये है अप डाउन है, है।
और सर्किट diagram है, और
तो हमारा जो सर्किट बोर्ड है वो बहुत अच्छे तरीके से काम किया।
तो अगर आपको वीडियो लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
तो आपको अगर इस वीडियो को पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए और ऐसे वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो आज के वीडियो इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।